मेरी मन की गंगा, तेरे मन की जमुना, बोल राधा बोल संगम।
पूरे देश में जन्माष्टमी की धूम मची हुई है दोस्तों। पूरा देश भगवान श्री कृष्ण की भक्ति में डूबा हुआ है, लेकिन सनातन धर्म के लिए एक अच्छी खबर आ रही है। एक मुस्लिम देश है, जी हां दोस्तों, एक मुस्लिम देश में जन्माष्टमी की धूम मची हुई है और हर तरफ हरे कृष्णा का जाप हो रहा है। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण की भक्ति में डूबे हुए ये लोग कोई और नहीं बल्कि वही मुस्लिम ही हैं। एक तरफ जहां भारत में सनातन धर्म के लोग ही अपने रीति रिवाजों और संस्कृति को भूलकर वेस्टर्न कल्चर को अपना रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ दूसरे देशों में हमारी संस्कृति और रीति रिवाजों को अपनाया जा रहा है। दोस्तों, ऐसा ही हो रहा है एक मुस्लिम देश में भी। जी हां दोस्तों, कौन सा है वो देश और कैसे वहां के लोग कान्हा की भक्ति में डूबे हुए हैं, बताएंगे आज की इस वीडियो में। वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों, जब जब धरती पर पाप और अधर्म बढ़ा है, तब तब भगवान ने अवतार लेकर पाप का सर्वनाश किया है। भगवान विष्णु जी हर युग में आकर इंसानों को धर्म के रास्ते पर चलने के लिए अवतार ले चुके हैं। अधर्म को खत्म किया गया है। भगवान विष्णु के दस अवतार हुए, जिन्हें ही दशावतारम कहा जाता है। भगवान श्री राम के रूप में द्वापर युग में आकर उन्होंने रावण का सर्वनाश किया और अधर्म पर धर्म की जीत कराई। मर्यादा पुरुषोत्तम राम के रूप में उन्होंने इंसानों को मर्यादा के रूप में रहना सिखाया और धर्म को सबसे ऊपर रखा। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण के रूप में वह त्रेता युग में आए और आते ही अपने चमत्कारों से लोगों का भला किया। भगवान श्री कृष्ण की अटखेलियां और उनके बालपन की शरारतों ने हमें सिखाया कि मन का बालक कभी नहीं मरता, उसे हमेशा जिंदा रखना चाहिए। अपने ही मामा कंस का वध करके उन्होंने ये संदेश दिया कि अधर्मी चाहे रिश्ते में क्यों ना हो, लेकिन उसका खात्मा करना ही पड़ता है। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण ने महाभारत के समय में भी अधर्म को हराने के लिए धर्म का साथ दिया और अर्जुन के साथ साथ सभी कौरवों का मार्गदर्शन किया, द्रौपदी की रक्षा और उनकी इज्जत को तार तार होने से बचाया। भगवान श्री कृष्ण ने हमें गीता का ज्ञान दिया और हमें सिखाया कि धर्म ही सबसे बड़ा है और धर्म की रक्षा करने के लिए हमें अपनी जान भी देनी पड़े तो डरना नहीं चाहिए। श्रीमद् भागवत गीता में हमें जीवन जीने का ज्ञान मिलता है और जिंदगी की तकलीफों और खुशियों को कैसे हैंडल करना है सीखने को मिलता है। गीता का श्लोक है, यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम धर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम् परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। यानी जब जब धर्म पर खतरा होता है और अधर्म बढ़ता जाएगा तब तब मैं आऊंगा और अधर्म का सर्वनाश करूंगा। इस श्लोक का हिंदी अनुवाद ये है कि मैं प्रकट होता हूँ, मैं आता हूँ। जब जब धर्म की हानि होती है तब तब मैं आता हूँ। जब जब अधर्म बढ़ता है तब तब मैं आता हूँ। सज्जन लोगों की रक्षा के लिए मैं आता हूँ, दुष्टों के विनाश के लिए मैं आता हूँ, धर्म की स्थापना के लिए मैं आता हूँ और युग युग में जन्म लेता हूँ। दोस्तों, आज हम सब जन्माष्टमी का त्यौहार मना रहे हैं। भगवान श्री कृष्ण के जन्म पर पूरा ही देश कृष्ण भक्ति में मगन है। भारत देश जहाँ भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ था, वहाँ आज भी चारों तरफ उनकी ही महिमा और लीला दिखाई पड़ती है। उनकी भक्ति में मगन होने वाली मीरा ने भी इस धरती पर जन्म लिया था, मगर आज दुनिया भर में भगवान श्री कृष्ण की लाखों करोड़ों मीराएं हैं जो उन्हें अपना देव मानती हैं और अपना जीवन उन्हीं भक्ति में लगा चुकी हैं। दोस्तों, इन भक्तों में न सिर्फ हिंदू धर्म को मानने वाले लोग शामिल हैं, बल्कि कई मुस्लिम और ईसाई महिलाएं भी भगवान श्री कृष्ण को अपना देव मान चुकी हैं। दोस्तों, रूस और यूरोप में भी भगवान श्री कृष्ण के बड़े बड़े मंदिर हैं, जहां हर वक्त हरे कृष्णा हरे रामा का जाप होता रहता है। ऐसा ही एक मुस्लिम देश है जहां जन्माष्टमी के मौके पर धूम मची हुई है। चलिए आपको बताते हैं उन देशों के बारे में जहां श्री कृष्ण जन्माष्टमी के मौके पर उत्साह और धूमधाम देखने को मिलती है। दोस्तों, भारत में मथुरा और वृंदावन में श्री कृष्ण जन्माष्टमी की रौनक लगी होती है और बाजारों में चहल पहल देखने को मिलती है। देश में सबसे ज़्यादा खुशहाली मथुरा और वृंदावन में ही देखने को मिलती है, लेकिन इस्कॉन संस्थान के प्रयासों की वजह से विदेशों में भी भगवान श्री कृष्ण जन्माष्टमी के मौके पर विदेशी भी श्री कृष्ण के भक्ति में रंगे नजर आते हैं और धूमधाम से कृष्ण उत्सव मनाते हैं। भगवान श्री कृष्ण के जन्म के मौके पर मथुरा से लेकर मदुरै तक जगमग दिखाई देती है। मथुरा के श्री बांके बिहारी मंदिर और श्री कृष्ण जन्मभूमि मंदिर को शानदार तरीके से सजाया जाता है और महीने पहले से ही श्री कृष्ण के जन्म दिवस को तैयारी जोरों शोरों से चलती रहती है। विदेशों में भी भारत की तरह ही खूब धूमधाम रहती है। अमेरिका, ब्रिटेन, कनाडा जैसे देशों में भगवान श्री कृष्ण के जन्म की बहुत धूम देखने को मिलती है। भगवान श्री कृष्ण के जन्मोत्सव पर विदेशों के मंदिरों में भी खूबसूरती से सजावट होती है और वहां भारतीय हिंदुओं के साथ साथ अन्य धर्म और कम्युनिटी के मानने वाले भी खुशी खुशी झूमते हुए मंदिर पहुंचते हैं। विदेशों में बने इस्कॉन मंदिर को रंग बिरंगे फूल और चमचमाती लाइट्स से सजाया जाता है। इन मंदिरों में पूरा दिन हरे कृष्णा हरे रामा का जाप चलता है और लोग कृष्ण के भक्ति के गानों पर झूमते भी हैं। दोस्तों, इन मंदिरों में भगवान श्री कृष्ण के भोग के लिए कई तरह की मिठाइयाँ भी बनाई जाती हैं। दोस्तों, हमारे भारत देश के अलावा नेपाल, श्रीलंका, रूस जैसे देशों में धूमधाम से इसे मनाया जाता है। कृष्ण जन्मोत्सव दोस्तों भारत के साथ साथ विदेशों में भी पूरे रीति रिवाजों के साथ भगवान श्री कृष्ण का जन्म दिवस मनाया जा रहा है। दोस्तों इतना ही नहीं, विदेशी नागरिक खासकर भारत के इस त्यौहार को मनाने के लिए भारत आते हैं और यहाँ के कृष्ण मंदिरों में आपको जन्माष्टमी के मौके पर भारतीय हिंदुओं के साथ साथ विदेशी भी कृष्ण भक्ति में रंगे नजर आ ही जाएंगे। भगवान श्री कृष्ण की लीला अपरंपार है। जन्माष्टमी के इस पावन त्यौहार में विदेशी मंदिरों में लोग रंग बिरंगे कपड़े पहनकर कृष्ण भक्ति में लीन रहते हैं और कृष्णोत्सव में होने वाले कई प्रोग्राम में हिस्सा भी लेते हैं। भारत के पड़ोसी देश नेपाल में भी भारत की ही तरह भगवान श्री कृष्ण के जन्मोत्सव की धूम मची रहती है। यहाँ काफ़ी संख्या में लोग मंदिरों में आते हैं और कृष्णोत्सव में मग्न हो जाते हैं। नेपाल की राजधानी काठमांडू में स्थित पाटन दरबार में भगवान श्री कृष्ण का एक पुराना मंदिर है। महिला पुरुष सभी वहां पर कृष्ण उत्सव पर जाते हैं और पूरे रीति रिवाजों के साथ भगवान श्री कृष्ण की पूजा करते हैं। इस मंदिर में बड़े ही रीति रिवाज और शानदार तरीके से कृष्ण भजन के प्रोग्राम्स भी किए जाते हैं और त्यौहार को मनाया जाता है। आपको बता दूं कि भगवान श्री कृष्ण के लिए जो भोग बनाया जाता है वह प्रसाद के रूप में इस मंदिर में चढ़ाया जाता है और वही कुछ लोग भूखों के लिए भी खाना प्रसाद में देते हैं। कनाडा में भी जन्माष्टमी के मौके पर काफ़ी जोश दिखाई देता है। दोस्तों यही कारण है कि यहाँ भी कृष्ण जन्माष्टमी की धूम रहती है और यहाँ पर भी पूरे रीति रिवाज के साथ इस त्यौहार को मनाया जाता है। आज के दिन सभी लोग एक जगह पर इकट्ठा होते हैं और राधा कृष्ण के मंदिरों में लोग श्लोक आदि बोलकर पूजा करते हैं। इसके अलावा यहाँ पर मंदिरों में रात भर भक्ति प्रोग्राम्स भी होते हैं जिनमें डांस म्यूजिक होता है और पूरी रात चलता है। इसके कई लोग घरों में भी भगवान श्री कृष्ण का जन्म उत्सव मनाते हैं। भगवान श्री कृष्ण की प्रतिमा को अपने घरों में स्थापित कर उनकी पूजा की जाती है। दोस्तों इन देशों के अलावा सिंगापुर, मलेशिया जैसे देशों में भी भगवान श्री कृष्ण की भक्ति में लोग डूबे रहते हैं और धूमधाम से जन्माष्टमी का त्यौहार मनाते हैं। दोस्तों भगवान श्री कृष्ण की भक्ति में डूबे इन सभी देशों में हिंदुओं की संख्या काफ़ी कम है, लेकिन बावजूद इसके भगवान श्री कृष्ण के भक्ति की संख्या बहुत ज़्यादा है। इंडोनेशिया जैसे मुस्लिम देश में भी भगवान श्री कृष्ण के जन्मदिवस पर काफ़ी धूम देखने को मिलती है। दोस्तों आप भगवान श्री कृष्ण के जन्मदिवस को किस तरह से मनाते हैं हमें कॉमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। इस तरह के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मुलाकात होगी अगली वीडियो में। राधे राधे।
दोस्तों, आपको स्क्रीन पर दो और वीडियोस दिखाई दे रही हैं, जिसे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें।